इस वीडियो में बात कर लेते हैं मैक्स हेल्थकेर लिमेटेड़ की तो आप नोटेस कर रहोगे कि आज बहुत हेवी सेलिंग प्रेसर देखने को मिला है स्टॉक में कुछ लिए अनलेसेस देख लेते हैं चैनल को लाइक एं सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो आप इसके पहले सही चल रहाता है और बुलिश मोमेंटम है जब से स्टॉक लिस्टेड हुआ है इसका आइप आया तो उसके बाद अच्छी खासा चली रहा है अभी दक कोई ऐसा ड्रॉप देखने को मिला नहीं है कि अच्छा खासा ड्रॉप है और लंभी अवदी से कहीं जाता अब आप जीज नोटेस करो कि यहां पे जो फॉल आया था इसने एक पैटन बनना सुरू हो रखा है यह आप यहां से देखोगे डबल बॉटम का पैटन रेडी हो रहा है इसका अगर यह फॉर्दर फॉल करता है तो फिर आप यही समझ लेना कि नीचे जाने वाला है यहां हिट लेके फिल से उपर आएगा डबल बॉटम रेडी होने वाला है क्योंकि यह वाला जो एरिया हो गया है यह सेलर्स का एरिया है यह पूरा तो यहां पे जो सेलर्स जितने भी एक्टिव हैं इसको उपर निकल नहीं दे रहे हैं फिलहाल के लिए यही से खासा यहां जाके ब्रेक आउट देगा तब उस हसाब से उस तरह से निकलेगा स्टॉक तो अभी के लिए मैंने आपको बताई दिया है नीचे जा सकता है स्टॉक और नहीं जाता है तो फिर इसी को उपर समझ लेना आप क्योंकि यहां से उपर जाएगा डबल बॉटम इस तो फिर उम्मीद थी के यहां से बुछ मुमेंटम पकड़ता कहीं ना कहीं तो अगर यहां से कहीं ना कहीं यह डबल बॉटम नहीं बन रहा हैगा तो फिर इसके उपर स्टॉक को सस्टेन करना जरूरी बदीए यहां की रैली मिलेगी 644 के टारगेट्स मिलेगे अभी जो स तो यहां तक पहुचने में के लिए स्टॉक को यह वाला लेवल को मसकत करनी पड़ेगी निकलने के लिए तभी उपर की लेवल निर्धा रहेत होंगे तो होफुली सारी चीज़े मैंने क्लियर कर दी है मैक सेल्थ में बाकी स्टॉक अच्छा है लॉंग टम के हिसाब से तो सही है और जिस हिसाब से स्टॉक चल रहा है तो काफी लंबे समय से आप देखोगे स्टॉक ने कोई नीचे की तरह कोई रैली नहीं दिखाई है जब लि सब्सक्राइब देखा रहा है उस फेज में तो सारी स्टॉक कैसे चलते हैं थोड़ा निकलते हैं तो अभी यह निकले का अच्छा करिए जैक्शन जैसी खतम हो जाती है तो वीडियो यहीं तक रखते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में इस इस में सुभम यादक साइनिंग तक में संहुंख ॸफ।